हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे gp app में होने वाले समस्याओं के समाधान के बारे में। gp app में जैसे आप मान लीजिए कि कॉलेज का नाम ऐड नहीं हो रहा है और आपका जो डाटा है वो सिंक नहीं हो पा रहा है, उसमें लिख रहा है समथिंग वेंट रंग लिख रहा है, या फिर हाउस होल्ड में जाके जो असेसमेंट है उसको कैसे सुधारेंगे, या फिर उसी जो गतिविधियाँ गलती से हम लोग किसी बच्चे को भर दिए हैं उसको कैसे सुधारेंगे, या फिर टोटल टेस्ट में जीरो क्यों मेरा शो हो रहा है, या वेरिफिकेशन में एक्स्ट्रा क्यों दिखा रहा है, दो से तीन क्यों हो जा रहा है, एक से दो क्यों हो रहा है, या सिंक करने के बाद दोबारा सिंक का ऑप्शन क्यों आ रहा है, इन सभी जानकारियों को केवल इस वीडियो के माध्यम से देंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें और जिस जो भी प्रशिक्षु इस channel पर नए हैं प्लीज़ इसे subscribe जरूर करें और बेल आइकन को दबा लें। ठीक है दोस्तों, तो आइए लेट ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम कॉलेज कैसे ऐड करेंगे, क्योंकि आपके कॉलेज का नाम वहाँ शो नहीं हो रहा है, तो कैसे शो होगा मैं बताता हूँ आपको। देखिए सबसे पहले क्या करिएगा, आप लोग माई स्कूल में जाइएगा। माई स्कूल में जाने के बाद आपको देखिए इस तरह से शो होगा, कॉलेज मैपिंग फर्स्ट। जो कॉलेज मैपिंग करना है, कॉलेज मैपिंग का मतलब होता है कि आप कॉलेज को वहाँ पर ऐड करना, मतलब अपने इस मोबाइल में ऐड करना। इससे क्या फ़ायदा होगा आपका ऐड करने से कि आपका जो कॉलेज है, मान लीजिए कोई वीर बहादुर कॉलेज महाविद्यालय है, तो वहाँ पर मान लीजिए आपका कॉलेज है, तो वहाँ के जितने बच्चे प्रशिक्षु प्रशिक्षण ले रहे हैं, मान लीजिए सौ बच्चे वहाँ प्रशिक्षण ले रहे हैं, तो जो आपको लिस्ट जारी होगा डाइट से या फिर नोडल अधिकारी से, वो केवल उन्हीं कॉलेज का नाम होगा। अब पहले आप लोग देखते होंगे कि सभी डाइट और प्राइवेट सभी का एक साथ आता था आपका डाटा, लेकिन अब जब नेक्स्ट समय आपका नेक्स्ट जब डाटा आएगा आपका केवल कॉलेज के हिसाब से ही आएगा। ठीक है दोस्तों, तो कॉलेज मैपिंग करना आपको बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले कॉलेज मैपिंग करना सीखेंगे। ओके करिए। ओके करने के बाद देखिए इस तरह से आपका डैशबोर्ड खुलेगा। डैशबोर्ड खुलने के बाद देखिए यहाँ पर जब लैंग्वेज है, लैंग्वेज बहुत लोगों को नहीं शो हो रहा है, तो क्या करिएगा आप लैंग्वेज पे click करिएगा, यहाँ पर लैंग्वेज चूज कर लीजिएगा। देखिए आज ये यूपी के हैं तो यूपी में आपको हिंदी चूज करना है। यदि किसी अदर स्टेट के हैं, जैसे मान लीजिए मेघालय को हो गए, तमिलनाडु के हो गए, तो वहाँ पर क्या चूज करना है, इंग्लिश चूज करना है। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करते हैं हिंदी चूज कर लेते हैं, यूपी के हैं तो। और देखिए यहाँ पर कॉलेज, कॉलेज क्या देगा, एन ए, एन ए का मतलब होता है नॉट अवेलेबल, मतलब अभी आपने यहाँ पर कोई डाटा नहीं भरा है। तो क्या करिए आप लोग अपना स्कूल का नाम या कॉलेज, आपके कॉलेज का नाम, आपका स्कूल का नाम जहाँ टीपी लगी वहाँ का नहीं, जहाँ आप प्रशिक्षण ले रहे हैं, जहाँ से आप बीटीसी जिस कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हैं, डीएलएड की फर्स्ट सेकंड सेकंड सेमेस्टर, वहाँ की बात चल रही है कॉलेज की। यहाँ पर क्या करिए, पेंसिल से बना हुआ बॉक्स बना हुआ, देखिए पेंसिल से बना हुआ है, इसको click करिएगा। पेंसिल से click करने के बाद देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है, चूज डिस्ट्रिक्ट, जिस डिस्ट्रिक्ट में आपका कॉलेज है वही चूज करिएगा। देखिए मेरा जो डिस्ट्रिक्ट है वो गोरखपुर है, तो क्या करेंगे, गोरखपुर click कर देंगे। देखिए गोरखपुर पूरा नहीं लिखना आपको, स्टार्टिंग के तीन वर्ड तक लिखना है, या फिर दो वर्ड लिखेंगे तब भी आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये तीन वर्ड नहीं आता तो फोर वर्ड लिखिएगा, लेकिन पूरा आपको टाइप नहीं करना, ऑटोमेटिक ये क्या होता है ना, सिंक कर लेता है। देखिए गोरखपुर करेंगे, देखिए गोरखपुर हो गया। अब देखिए जो स्कूल का नाम है ना, आपका पूरा नाम लिखने से नहीं आएगा। आपको मैं तरीका बताता हूँ करने का। देखिए जैसे मान लीजिए मेरा कॉलेज है वीर बहादुर, बी हम कहेंगे तीन, तीन अक्षर या तीन वर्ड लिखिए, वी ई ई, देखिए वीर बहादुर, देखिए आपको लिस्ट आ जाएगा, जैसे वी वी से जितने भी नाम होंगे, या फिर मान लीजिए प्रभा देवी, जैसे प्रभावती, जैसे पी आर ए, ये पूरा नहीं लिखना है आपको, पी आर से जितने भी नाम रहेंगे ना सब आ जाएंगे। देखिए बच्चा, देखिए कबूतरी, देखिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, और नीचे सारा आपका लिंक आता रहेगा। देखिए कैलाश देवी, इसमें पी आर, देखिए P R A, P R A, जैसे मतलब आपके स्कूल के जो कॉलेज का नाम है ना, स्टार्टिंग के तीन नंबर का जो नंबर अक्षर है उसको शो कर देगा यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, देखिए पी आर सब जितने होंगे सब आ जाएंगे इसमें, लेकिन आपको नीचे तक सर्च करना है, ऐसा नहीं है कि ऊपर ही आपका आ जाएगा तुरंत आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप क्या करिएगा, नाम डालिएगा, स्टार्टिंग के तीन या चार नंबर डालिएगा। डालने के बाद आप क्या करिएगा, नीचे स्क्रॉल करिएगा, स्क्रॉल करके आप चेक चेक करिएगा आपका स्कूल का नाम या कॉलेज का नाम कहाँ पर है। यहाँ पर कॉलेज का नाम मान लीजिए आपका प्रभा देवी है, तो क्या करिए, प्रभा देवी भगवती का क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, जब इसको आप क्लिक कर लेंगे उसके बाद क्या करिएगा, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ कैंसिल और सेव, सेव का बटन क्लिक कर लीजिएगा, आपका डाटा सेव हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको ढूंढने का आसान तरीका ये है कि आप स्टार्टिंग के चार लेटर ही लगाएंगे या तीन लेटर ही करेंगे तो नीचे आपका सारे कॉलेज उस नाम से जितने हैं, जैसे मान लीजिए सेंट जोसेफ है, तो सेंट जोसेफ क्या क्या करेंगे, एस सी टी से सेट से नाम है एस सी टी कर लीजिए, या फिर गंगा देवी है तो जी ए एन, मतलब स्टार्टिंग में तीन या चार नंबर डालने हैं तभी आपका कॉलेज आएगा। ये समस्या अब देखिए आपका समाधान हो गया इस कॉलेज का, अब सभी लोग का दिखाएगा। अब देखिए बहुत लोग को कह रहे हैं कि ये देखिए ये लॉगिन लॉगिन जो टाइम है ये शो नहीं हो रहा है और डेट ऑफ ज्वाइनिंग शो नहीं हो रहा है। आपको बता देते हैं कि ये जब शो होगा तब होगा जब आप प्रोफाइल क्लिक करेंगे, प्रोफाइल क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तभी ये ज्वाइनिंग डेट दिखाएगा आपका। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये तो पहला समाधान हो गया। अब देखिए जिसका वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन गलत दिखा रहा है, जैसे मान लीजिए बैक करके दिखाता हूँ आपको, जैसे मान लीजिए ये एम एल है, एम एल में देखिए हमारा B L M L complete है, लेकिन बहुत लोग क्या कर रहे हैं इसमें डमी डाटा, देखिए डमी डाटा इसमें क्या कर रहे हैं, डमी डाटा को सिलेक्ट करके अपना डमी डाटा भर दिए हैं। जिसका डमी डाटा यहाँ शो करेगा उसको डमी डाटा क्या करना है, डिलीट करना है। यहाँ पर क्रॉस बना होगा और यहाँ पर एक बना होगा हाथ का अंगूठा बना होगा। यहाँ पर देखिए जो क्रॉस है, क्रॉस पे क्लिक करके क्या करिएगा, डमी डाटा यहाँ से डिलीट करिएगा। डिलीट करने के बाद यहाँ से हट जाएगा आपका। उसके बाद क्या करिएगा, डमी डाटा को हटा के क्या इंटरवेशन डाटा करिएगा, तो आपका डाटा सही हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर वेरिफिकेशन आपका शो हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेरिफिकेशन आपका शो हो जाएगा। देखिए पहले यहाँ पर किसी का तीन था, तीन दिखा रहा था, अब क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। डम्मी डाटा यदि एक्स्ट्रा भर दिए हैं तो यहाँ पर वेरिफिकेशन आपका ज़्यादा हो जाएगा। इसका वेरिफिकेशन का मतलब आपका होता है, बता देते हैं, वेरिफिकेशन का मतलब होता है कि आप कितनी बार टेस्ट कर रहे हैं। एम एल की टेस्टिंग किए, बी एल की टेस्टिंग किए, ई एल की टेस्टिंग किए, कितनी बार किए, तीन बार किए, तो वेरिफिकेशन कितनी बार आएगा, तीन बार आएगा। यदि दो बार किए, बी एल किए, एम एल किए, तो दो बार दिखाएगा, यहाँ पर शो करेगा। और देखिए टोटल टेस्ट में आपका हमेशा जीरो रहेगा, इससे कोई आप फर्क नहीं पड़ता आपके gp app में टोटल टेस्ट क्या है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका। टोटल स्कूल का मतलब होता है आप एक ही स्कूल ऐड किए हैं, यदि कोई किसी ने दो स्कूल ऐड कर लिया गलती से तो एक उसे डिलीट कर लेगा और एक को यूज करेगा।
ठीक है दोस्तों, अब देखिए टोटल विजिट, टोटल विजिट का मतलब होता है जो आप गतिविधियां कर रहे हैं डेली का, जैसे डेली डाटा भरते हैं बच्चों का, उसका टोटल विजिट करते हैं। आप जितनी बार गतिविधियां करेंगे, जितनी बार उसमें क्लिक करेंगे, हाँ गतिविधियां आज की हैं ना की हैं, मैथ का किया है, गणित का किया है, वो सारा वेरिफिकेशन विजिट में दिखाएगा आपका। ठीक है दोस्तों, अब देखिए किसी का विजिट गलती हो जाता है, जैसे मान लीजिए माई स्कूल में गए, अब देखिए हम क्या किए, गतिविधि में गए, अब देखिए काल है, अब देखिए इसमें क्या हुआ है, तीस तारीख को गलती से मैं भर दिया हूँ, ठीक है, तीस दस में गलती से भर दिया हूँ। अब इसको कैसे हटाएंगे, देखिए इसको हटाने का एक ही तरीका है, क्या करिए यहाँ से क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए are you sure data want to delete, यहाँ पे एस कर लीजिएगा। देखिए इस तरह से आपका कलर चेंज हो गया। फिर बैक करके क्या करिएगा, बैक करके सिंक कर देंगे तो डाटा वहाँ से उड़ जाएगा। और किसी का डाटा मान लीजिए गलती से नहीं भरा गया है, उसको दोबारा ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है इसमें। आप क्या करिएगा, प्लस करिएगा, प्लस करने के बाद आप बीच का डाटा मान लीजिए डेट, उस डेट को बीच में मान लीजिए सत्ताईस तारीख या अट्ठाईस तारीख, कोई भी डेट मान लीजिए लगाते हैं, मान लीजिए आप डाल दीजिए बारह तारीख का, तो बारह तारीख को ऐड करेंगे तो हाँ हाँ, अब देखिए आपका बारह तारीख को शो हो जाएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर शो कर रहा है बारह तारीख, बारह तारीख। आप चाहेंगे तो इसके बीच में जैसे अट्ठाईस और चौबीस के बीच में कुछ लगाना चाहते हैं, मान लीजिए पच्चीस अक्टूबर का आप करना चाहते हैं, यहाँ पर पच्चीस अक्टूबर करना चाहते हैं तो पच्चीस अक्टूबर का भी ऐड हो जाएगा आपका। यदि कोई भूल गया, नहीं ऐड कर पाया है, कोई किसी काम से बिजी था, तो बैक डेट में जाकर वो ऐड कर सकता है, इससे कोई समस्या आपको नहीं आएगी। लेकिन आपको एक चीज़ बता देता हूँ, समस्या कहाँ पर आ रही है, जैसे सिंक करने के बाद बार बार सिंक आ रहा है। जैसे मान लिया मैंने बैक किया, अब डाटा को मैंने सिंक कर दिया, सिंक करने के बाद देखिए अभी सक्सेसफुली लिख के आएगा नीचे, नीचे सक्सेसफुली लिख के आया, देखिए नीचे क्या हुआ, सक्सेसफुली लिख के आ गया ना। अब देखिए सक्सेसफुली जैसे लिखा, लिखने के बाद देखिए आपको यहाँ माई स्कूल क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए दोबारा जिस बहुत लोगों में क्या हो रहा है कि सिंकिंग का ऑप्शन यहाँ पर फिर से आ जा रहा है। ये समस्या पता क्यों आ रही है, मैं आपको बताता हूँ। समस्या इसलिए आ रही है कि कोई भी प्रशिक्षु जब डाटा एक ही बार में बहुत दिनों का फीड करता है, जैसे मान लीजिए दस दिन का गैप कर लिया है, दस दिन का एक ही साथ जब फीड करता है, गतिविधियाँ कम से कम पचास या सौ करता है, तो उसके लिए समस्या आती है, उसको बार बार सिंक करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए बार बार सिंक करना पड़ेगा, जैसे आप पंद्रह पंद्रह गतिविधियाँ करें तो क्या करिएगा, तुरंत आप सिंक कर लीजिएगा, फिर पंद्रह गतिविधियाँ करिएगा, फिर सिंक कर लीजिएगा। आप बैक डेट में जब भरेंगे ना तो उसको सिंक करते रहना पड़ेगा, नहीं तो आपको यहाँ पर सिंकिंग का ऑप्शन आएगा और सिंकिंग का ऑप्शन आएगा, यदि लॉग आउट कर देते हैं आप तो लॉगिन करने में आपको समस्या आएगी, क्योंकि डाटा आपका वहाँ से डिलीट हो सकता है। ठीक है दोस्तों, आपको इतना बात पता चल गया। एमएल की जो टेस्टिंग है वो गलत हो गया, डेट मेरी गलत हो गई। एमएल की जो टेस्टिंग है, देखिए यहाँ पर डेट अट्ठाईस को नहीं करना था, एमएल की टेस्टिंग हमको करना था उनतीस को करना था। अब क्या करेंगे, देखिए इसके लिए क्या करिएगा, इसको देखिए यहाँ पर क्लिक करिएगा क्रॉस के ऊपर, ये क्रॉस है ना, क्रॉस पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, are you sure data want to delete this data, तो कर दीजिएगा एस।
एस करने के बाद देखिए यहाँ से डाटा आपका डिलीट हो जाएगा एमएल का। फिर क्या करिएगा, एमएल करने के लिए देखिए ऊपर इंटरवेशन याद रखे, याद रखिएगा, ये इंटरवेशन होना चाहिए, डम्मी नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्या करिएगा, यहाँ पर प्लस करिएगा। फिर क्या करिएगा, जो बैक डेट में हमारा गलती हुआ था उनतीस से भरना था, तो उनतीस को हम क्लिक कर लेंगे और जितना भी कुछ भरना है डिस्ट्रिक्ट अपना चूज कर लीजिएगा इंटरवेशन डाटा में। डिस्ट्रिक्ट अपना क्या है, मान लीजिए गोरखपुर है तो गोरखपुर डाल दीजिएगा। और जो भी भरना है यहाँ पर देखिए बी एल टेस्ट हो चुका है, हमारा गलती किसका एम एल में था तो एम एल डिलीट करके फिर से आप भर दिए। आप पूरा भर दीजिएगा, यहाँ पर लेवल नीचे आपका आ जाएगा। लेवल आपको दो या तीन या एक देना है, एक दो तीन के बीच में देना है, चार नहीं देना है, जीरो नहीं देना है। ठीक है दोस्तों, आपको एम एल की टेस्टिंग ऐसे ही करनी होगी। मैं जो एम एल की टेस्टिंग नहीं कर पा रहा है वो मेरे gp app ki full information में जाकर मेरे वीडियो देख लें, वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी। यदि किसी को समस्या आती है तो हमें दस से चार दिन में कॉल कर सकता है, आपको हर एक gp app या दीक्षा ऐप की किसी भी समस्या का समाधान पूछ सकता है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अब जो समस्या आ रही है तो मान लीजिए आपका एम एल की टेस्टिंग का कंप्लीट हो गया। अब देखिए सबसे बड़ी जो गलती आ रही है कि बहुत बच्चों का सुनने में आ रहा है कि समथिंग वेंट रॉन्ग लिख के आ रहा है। इसका मतलब मैं बता दूं कि एस सी आर टी में जब कुछ अपडेट किया जाता है तो उस दिन का जो डाटा होता है ना वो आपको सिंक नहीं करने दिया जाता है, आप सिंक नहीं कर पाते हैं उस दिन, वही लिख के आता है समथिंग वेंट रॉन्ग। आप लॉगिन भी नहीं कर सकते हैं और लॉगआउट भी नहीं कर सकते हैं और आप डाटा सिंक भी नहीं कर सकते हैं। जब तक वहाँ से अपडेट नहीं कर दिया जाता है एस सी आर टी से, तब तक वहाँ पर लिख के आएगा समथिंग वेंट रॉन्ग लिख के आएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप ये बात आप लोग को इतना समझ में आ गया होगा। अब देखिए सिंक करना आपको क्यों जरूरी होता है, सिंक करना क्यों जरूरी होता है, मैं इसके बारे में बताता हूँ आपको। देखिए जैसे आप लोग इंटरनेट ऑन करते हैं, आपका यूट्यूब कब चलता है, जब आप नेट ऑन करते हैं और अच्छा नेटवर्क रहता है तभी आपका ये यूट्यूब चलता है। उसी प्रकार से gp app का एक साधन होता है, जैसे मान लीजिए सिंकिंग का, जब सिंक करेंगे तभी डाटा वो एस सी आर टी के सर्वर तक पहुंचेगा। नेट का काम, जैसे नेट का काम करता है उसी तरह आपका नेट का काम क्या करता है, सिंकिंग करता है। देखिए आप जब तक सिंक नहीं करेंगे, तो सिंक का ऑप्शन आ गया है, आप जब तक सिंक नहीं करेंगे तब तक डाटा वहाँ पहुँचेगा ही नहीं। तो हम क्या कर दिए, यहाँ पर सिंक कर देंगे। सिंक करने के बाद डाटा हमारा वहाँ तक पहुँच जाएगा और यहाँ से देखिए हमारा बी एल की टेस्टिंग बस दिखाएगा। ठीक है दोस्तों, बी एल की टेस्टिंग दिखा रहा है, एम एल की टेस्टिंग उड़ गया है। और हम उनतीस तारीख को करते, लेकिन हम करने में बहुत समय लगा, टाइम बर्बाद हो जाएगा, इसीलिए हम आप लोग को इतना ही करके दिखाएं। आप लोग टेस्टिंग कर लीजिएगा, मेरे पिछली वीडियो को भी देख के कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप आप लोग के बात समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।